नमस्कार, मैं हूँ अभिलाषा और स्वागत है आपका बैक टू the Nature में। दोस्तों, हम बात करने जा रहे हैं आज हमारे मैजिकल इंग्रेडिएंट Caffeine के बारे में। तो सुबह उठकर एक बढ़िया से कप coffee से अपने दिन की शुरुआत करना मुझे बहुत पसंद है, लेकिन आप ये जानकर हैरान रह जाएँगे कि कितने ऐसे बेनिफिट्स beauty industry में आज की डेट में Caffeine बेस्ड प्रोडक्ट्स के हैं। Caffeine अपनी बहुत अच्छी पहचान बना चुका है पूरा beauty industry में, चाहे बात करें haircare की या फिर skincare की, चाहे टैनिंग रिमूव करनी हो या सेल्यूलाइट मार्क्स रिमूव करने हो, आज की डेट में Caffeine बेस्ड प्रोडक्ट्स ऑलमोस्ट सारे वेरिएंट्स में अवेलेबल हैं। तो आप जब pandemic के टाइम पे एक साल से बिना पार्लर जाए सब कुछ घर पे कर रहे हैं, आप अपने skincare, अपनी haircare बिना इतना पैसा बर्बाद किए घर पे कर सकते हैं, तो फिर इन Caffeine बेस्ड प्रोडक्ट्स को आप मार्केट से क्यों परचेज़ करेंगे जब आप अपनी किचन में खुद इसे बना सकते हैं। तो आज हमारा वीडियो इसी के ऊपर है कि किस तरह से Caffeine बेस्ड प्रोडक्ट्स को हम घर पर बना करके अपनी skincare और अपने haircare के रूटीन में शामिल कर सकते हैं। आइए बिना देरी करे शुरू करते हैं हमारा आज का वीडियो। आज का ये hair mask लगाने के लिए मैंने 15 डेज से अपने बालों में कोई कंडीशनिंग नहीं करी है, तो आप देख सकते हैं मेरे बाल कितने ज़्यादा ड्राई और फ्रिजी हो गए हैं। इनको ठीक करने के लिए सबसे पहले आपको चाहिए दही। मेरे बालों की लेंथ के अकॉर्डिंग मैं ले रही हूँ 6 टेबल स्पून दही के। आप अपने बालों की लेंथ के अकॉर्डिंग इसे बढ़ा या घटा सकते हैं। इसमें आपने डालना है 3 से 4 चम्मच coffee. मेरे पास जो coffee अवेलेबल थी मैं वो डाल रही हूँ, उसी तरह आपके पास जो भी अवेलेबल है आप उसे यूज़ कर सकते हैं। इसको मिक्स करके मिक्सर जार में आप एक पेस्ट फॉर्म करेंगे। पेस्ट फॉर्म करने के बाद ये काफ़ी ज़्यादा लिक्विड सा बन जाता है। इसको आप दो पार्ट्स में डिवाइड कर लीजिए। पहला पार्ट hair mask के लिए, जो कि थोड़ा ज़्यादा क्वांटिटी आप रखिएगा, और सेकंड पार्ट face mask के लिए, जिसे आप थोड़ा कम क्वांटिटी भी रखेंगे तो चलेगा। face mask वाले बोल में आप हनी ऐड कर लीजिए और hair mask वाले बोल में आप ले आइए बाहर से एक एलोवेरा के लीफ और उसमें से जेल एक्सट्रैक्ट करके उसे मिक्सर जार में डाल दीजिए। उसके साथ आप डालिए थोड़ा सा ऑलिव ऑयल और उसका पेस्ट फॉर्म कर लीजिए मिक्सर जार में और उसके बाद उसको hair mask वाले बोल में ऐड कर लीजिए। इससे आपके पास दो तरीके के मास्क तैयार हो जाएँगे सेम बेस में, और इसको आप लगा लीजिए अपने बालों में और अपने फेस में। Caffeine में एंटी इन्फ्लेमेटरी प्रॉपर्टीज़ पाई जाती हैं, इसलिए इसे अंडर eye creams में बहुत यूज़ किया जाता है। एक तरफ ये आपकी आँखों से पफीनेस रिमूव करता है तो दूसरी तरफ डार्क सर्कल की प्रॉब्लम से भी आपको निजात दिलाता है।
एंटीऑक्सीडेंट्स में पैक्ड होने की वजह से ये फ्री रेडिकल्स को बस्ट करता है और आपकी स्किन को फर्म भी बनाता है। तो ये देखिए मेरा hair mask और मेरा face mask बनके तैयार हो चुका है। अब वक्त आ चुका है इसे लगाने का। सबसे पहले मैं अपने face mask को लगाने वाली हूँ एक ब्रश की मदद से। आप एक पुराना टी शर्ट पहन लीजिए because caffeine के मार्क्स भी आपके कपड़ों पे पड़ सकते हैं। तो आप इसे अपने चेहरे पे लगाएँगे तो आपको दिखेगा सबसे पहले ये आपके डेड स्किन से आपको एक्सफोलिएट करता है। आपकी डेड स्किन सारी रिमूव हो जाती है और आपका ब्लड का सर्कुलेशन इम्प्रूव होता है। आपको अगर कहीं पर पिगमेंटेशन या डिस्कलराइजेशन का प्रॉब्लम है तो ये आपकी स्किन को इवन आउट करके टोन कर देता है। सेल रिपेयर करने में बहुत हेल्प करता है, रीजनरेशन में बहुत हेल्प करता है, उसके साथ ही आपकी स्किन को टाइट करता है और आपके चेहरे पे जो पोर्स हैं उनको श्रिंक करके छोटा कर देता है। आपकी स्किन बहुत अच्छे से डिटॉक्स हो जाएगी और एकदम डर्ट फ्री हो जाएगी। तो आप इसे लगा करके देखिए, लगाने के बाद आप अपनी नेक तक यूज़ करिए और 10 मिनट के बाद इसको थोड़ा सा ड्राई होने के बाद अपनी फिंगर के पोर्स से सर्कुलर मोशन में आप इससे मसाज करिए अपने। एजिंग की वजह से हमारे चेहरे के पोर्स जो बड़े हो जाते हैं, ये बहुत ही आसानी से पहले ही यूज़ के बाद आपको दिखेगा कि आपके चेहरे में इतना फर्मनेस आ चुकी है, टाइट हो चुकी है आपकी स्किन और जो भी ऐसे पोर्स ओपन थे आपके वो सब बंद हो जाएँगे। आपकी स्किन डिटॉक्स होने की वजह से ग्लो करने लगेगी और ये देखिए किसी भी तरीके के कोई भी निशान चेहरे पे आपके नहीं दिख रहे हैं। मैंने इसे अपने हाथों पे भी लगाया था तो हाथों से भी सारी टैनिंग रिमूव हो चुकी है। तो आप देख सकते हैं अब वक्त आ चुका है मेरे बालों के लिए। 15 डेज से ज़्यादा हो चुके हैं मुझे कंडीशनिंग करे हुए, इसलिए मेरे बाल काफ़ी फ्रिजी हो गए हैं। तो इसलिए मुझे इन्हें सेक्शंस में डिवाइड करके बहुत अच्छे से ये मास्क अप्लाई करना होगा। मास्क अप्लाई करते करते बीच में मैं आपको थोड़ी डिस्ट्रैक्टेड लगूं तो ये मेरी सामने बालकनी का व्यू है विंडो से, जिसे देख के मैं डिस्ट्रैक्ट हो रही हूँ। तो आइए अब शुरू करते हैं। बालों को ऊपर से लेके नीचे तक, एंड्स तक बहुत अच्छे से आपने ये मास्क को लगाना है। थोड़ा ड्रिपी मास्क है बट आप टेंशन मत लीजिए, बिल्कुल अच्छे से इसकी मसाज करिए अपने बालों में। ट्राइकोलॉजिस्ट हमें आज बताते हैं कि Caffeine हमारे बालों में जो स्कैल्प में ब्लड का फ्लो है उसको इम्प्रूव करता है। जब हमारे बालों के लिए स्कैल्प में फ्लो ज़्यादा रहता है ब्लड का तो हमारा हेयर हेल्दी बनता है, हमारे हेयर फॉलिकल को स्ट्रॉन्ग बनाता है, जिसकी वजह से हमारे बाल कम झड़ते हैं और हमारे बालों की ग्रोथ ज़्यादा होती है। जब फॉलिकल को बहुत अच्छे से ब्लड मिलता है तो वो हमारे बालों की ग्रोथ जल्दी कर देता है। अगर आप ऐसे hair mask या शैम्पूज़ या सीरम्स यूज़ करते हैं जिनमें Caffeine है तो तीन महीने के अंदर आपको इसका काफ़ी अच्छा रिजल्ट देखने को मिलेगा।
आपके बाल अगर उलझे रहते हैं, डीटैंगल करना मुश्किल है, अनमैनेजेबल है, तो भी आपको इसका काफ़ी अच्छा रिजल्ट दिखेगा। ये आपके स्कैल्प को डिटॉक्सिफाई करता है और आपके बालों के नेचुरल कलर में एक वाइब्रेंसी ऐड करता है। आपके स्कैल्प में ब्लड फ्लो ज़्यादा होता है और इसलिए आपके बालों में अगर ग्रे हेयर की प्रॉब्लम है तो एक natural dye की तरह ये काम करेगा और एक leave in conditioner की तरह ये बहुत अच्छा रिजल्ट आपको दिखाएगा। अगर आप दो से तीन महीने तक इसे रेगुलर यूज़ करते हैं, आपको दिखेगा आपके बालों में बहुत जल्दी आपके बाल ग्रो कर रहे हैं और बालों के झड़ने की जो प्रॉब्लम रहती है, जो बहुत ही कॉमन आज की डेट में हो गई है, वो भी आपकी काफ़ी हद तक रिजॉल्व हो जाएगी। तो आपको अपने बालों को बहुत अच्छे से कंडीशन करना है, अच्छे से मसाज करनी है बालों में और बालों के स्कैल्प से लेके बालों के एंड तक आपको बहुत अच्छे से इसको पेशेंटली लगाना है, क्योंकि मेरे बाल काफ़ी घने हैं तो आप देख सकते हैं मुझे बहुत टाइम लगता है इसे लगाने में। ये लिक्विड है, काफ़ी मेसी है, मेरे कपड़ों में भी दाग आ रहे हैं, बट कोई बात नहीं, अपने बालों को अच्छा करने के लिए इतना तो हम झेल ही सकते हैं। इसके बाद आपको अपने बालों को अच्छे से बांध लेना है और 30 मिनट्स तक इसे ऐसे ही रहने देना है। वॉश करके आप देखिए कितना अच्छा रिजल्ट इसका आया है। कोई प्रोडक्ट मैंने अप्लाई नहीं किया है, मेरे बालों की ग्रोथ भी काफ़ी हो चुकी है। तो अगर आपको अपने बालों में या चेहरे पे कोई भी समस्या है, आप एक बार इसे लगा के ज़रूर देखें और इसका अमेजिंग रिजल्ट देख के आप इसे रेगुलर खुद ही यूज़ करने लगेंगे। आपको मेरा आज का वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ इसे और फ्रेंड्स और फैमिली के साथ शेयर करें, लाइक एंड सब्सक्राइब करें और आज के टाइम के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। मैं हूं अभिलाषा, थैंक यू.